दोस्तों, आज मैं आपको मस्सों की समस्या को पूरी तरह से हम कैसे दूर कर सकते हैं उसके लिए बहुत इफेक्टिव वीडियो मैं आपके लिए लेके आई हूँ। ये इतना इफेक्टिव है कि अगर आप दिन में दो से तीन बार बताए गए अनुसार लगाते हैं तो तो आपके मस्से जो है कहीं के भी मस्से हों, चाहे चेहरे के, हाथों के, पैरों के, बस उसको लगाने का तरीका, इसे यूज़ करने का तरीका आपको ध्यान से देखना, आपको उसका पूरा फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों, ये जो चीज़ हम आपको दिखा रहे हैं इसको अगर आप दिन में दो से तीन बार सिर्फ लगाएंगे तो आप देखेंगे आपके जो मस्से हैं वो पूरी तरह से सूख के ख़त्म हो जाते हैं। ये बहुत इफेक्टिव चीज़ है। तो चलिए मैं बताती हूँ कि ये चीज़ किन चीज़ों से बनी है, ये मलहम हम कैसे बना सकते हैं और साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊँगी कि जो मस्सों की समस्या होती है क्यों होती है और मस्से क्यों हो जाते हैं। दोस्तों, ये जो वार्ड्स के नाम से जानते हैं हमारे शरीर में, स्किन पे हमारे हो जाते हैं, कभी-कभी हाथों में, पैरों में, गर्दन पे या कहीं भी किसी भी हिस्से में मांस के इकट्ठा हो जाने की वजह से जो हमारे सेल्स होते हैं उनके जो कोशिकाएं होती हैं वो इकट्ठे हो जाती हैं, वहाँ पे एक गांठ जैसा बना देती हैं जो मस्सों के रूप में हमें दिखने लगता है। ये जो कोशिकाओं को हम क्या कहते हैं, मेलानोसाइट के नाम से भी इसे जाना जाता है। ये पैपिलोमा नाम का वायरस होता है जो स्किन पे इकट्ठे कोशिकाओं को इकट्ठा कर देता है, जिससे वो वार्ड्स के रूप में दिखाई देने लगते हैं। इन्हें कभी भी आपको नोच के या तोड़ के इस तरह से निकालना नहीं चाहिए, इससे क्या होता है स्किन पे और भी ज़्यादा फैलते हैं। ये जो चीज़ मैं आपको दिखा रही हूँ इसे हम कहते हैं चूना। ये जो खाने वाला चूना होता है, आपको प्लेन सिंपल चूना ही लेना है इसमें, लेकिन इसकी जो क्वांटिटी होती है इसे बहुत ध्यान से देखना है। और अगर आप इसका प्रयोग चेहरे पे कर रहे हैं तो बताए गए अनुसार बहुत ध्यान से करिएगा। और चेहरे पे अगर छोटे से मस्से हैं तो आप उसे यूज़ करिए, नहीं तो चेहरे पे आप इसे न लगाइए। गर्दन पे, हाथों में, पैरों में और कहीं पे भी अगर मस्से हैं तो आप वहाँ पे इसको उपयोग करेंगे। चेहरे के लिए मैंने बहुत इफेक्टिव मस्सों को दूर करने के लिए वीडियो दिया है जो प्याज और लहसुन से बना हुआ, उसमें कुछ और भी चीज़ बताए गए हैं। अगर आप उसे चेहरे के मस्सों को दूर करने के लिए करेंगे दोस्तों तो आपके चेहरे के जो मस्से हैं उस पर बहुत ही बढ़िया से वो इफ़ेक्ट आपको मिलेगा और उसकी कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। तो आप उसे चेहरे पे है या आंखों के पलकों पे है तो आप उस रेमेडी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करिए। अगर आपको चेहरे के लिए यूज़ करना है या फिर ऐसे सेंसिटिव एरिया के लिए यूज़ करना है तो आप उस रेमेडी को यूज़ करेंगे। चूने वाला प्रयोग आप उसे ना करें। अब मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपके गर्दन पे है या फिर हाथ पैर में कहीं भी ऐसे मस्से हैं तो कैसे यूज़ करेंगे। देखिए यहाँ पे चूना आपको बहुत थोड़ी सी क्वांटिटी में लेना है, यानी जितना बड़ा एक चना होता है ना उतने दाने के बराबर आपको यहाँ पे चन जो चूना हमने लिया है उसे यूज़ करना है। ये जो चूना होता है गीला चूना आता है, तो आपको यही चूना यूज़ करना है जो गीला हुआ भीगा हुआ होता है उसी चूने के आप यूज़ करेंगे, सूखा चूना नहीं लेंगे। अगर आपको सूखा चूना मिलता है तो आप उसको पहले भिगा दीजिए रात भर के लिए, जो पूरी तरह से मेल्ट हो जाए, गीला हो जाए, तभी आप यूज़ करेंगे। वैसे पान की दुकान पे दो रुपये की आती है, आप यहाँ आसानी से ले सकते हैं। अब इसके अलावा दूसरी चीज़ जो इसमें यूज़ करेंगे दोस्तों उसे हम कहते हैं घी। घी आपको देसी घी जो है उसे यूज़ करना है। देखिए जितनी क्वांटिटी में आपने चूना लिया है उतनी ही क्वांटिटी में आप यहाँ पे घी लेंगे, बहुत ज़्यादा घी नहीं डालेंगे। जितना चूना लिया उसे थोड़ा सा बढ़ा के ले सकते हैं। तो देखिए इसको ले लिए। अब क्या करेंगे, इसको आप फिंगर से ही मिक्स कर दीजिए और इसको थोड़ी देर के लिए पाँच मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे। तो ये जो चूना है ना वो पूरी अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाता है इसी घी में। उसके बाद देखिए फिंगर से हम इसको मिक्स कर रहे हैं। अभी भी इसमें छोटे छोटे से दाने होते हैं चूने के। एकदम गीला चूना होगा तो इसमें बिल्कुल भी दाने नहीं होंगे। ये जो चूना था थोड़ा सा ऊपर से सूखा हुआ था, इसलिए इसमें छोटे छोटे दाने दिख रहे हैं। तो इसको हम थोड़ी देर के लिए ऐसे रेस्ट करने के लिए रख दे रहे हैं कि बस पाँच मिनट के लिए ये अपने आप से इसमें मेल्ट हो जाएगा, उसके बाद आसानी से लगा सकते हैं। और बिल्कुल गीला अगर आपके पास पेस्ट फॉर्म में है तो उसे इसको रखने की भी ज़रूरत नहीं है, आप तुरंत ही इसको मिक्स करके आपको इसे तैयार कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, अगर बड़ा Massa है तो आप इसे फिंगर की सहायता से लगा सकते हैं। ये घी के बाद जो चूने के साथ ये मिक्स करके हम लगाते हैं, मस्सों को जड़ से सुखाता है और धीरे धीरे ख़त्म करता है। इसे दिन में कम से कम तीन बार आपको ज़रूर लगाना चाहिए, सुबह में, दोपहर में, शाम में। इसको लगा के इसे छोड़ दीजिए और जब ये सूख जाए पूरी तरीके से, तो ये चूना है ना सूख जाएगा तो सफ़ेद सफ़ेद सा दिखेगा। उसके बाद हल्का सा गुनगुना पानी करके इसे पोंछ दीजिए। उसके बाद वहाँ पे आप कोकोनट ऑयल लगा दीजिए, जिस स्किन पे जहाँ पे आपने लगाया है, अप्लाई किया है इसको, तो पोंछने के बाद वहाँ पे नारियल का तेल ज़रूर लगाएं। नारियल का तेल लगाने से क्या होता है, कोई भी दाग धब्बा भी नहीं पड़ेगा। दूसरा तरीका दोस्तों, आपको देखिए यहाँ पे हम टूथपिक ले रहे हैं। छोटे छोटे से मस्से होते हैं, गर्दन पे देखा होगा कि कई सारे छोटे छोटे से मस्से वाट्स निकल आते हैं। तो उसके लिए आप इस तरह से लीजिएगा टूथपिक, उस पर एक कॉटन लगा लीजिए और कॉटन छोटा सा होना चाहिए, जितना बड़ा Massa है उतना ही लीजिए, क्योंकि इसमें चूना भी है तो इसे आप ध्यान से लगाएं कि जहाँ मस्से हों सिर्फ उसी एरिया में लगे, स्किन पे ना लगे। कुछ लोग ऐसे लापरवाही से फिंगर से ही लगा देते हैं, पूरी स्किन पे लग जाता है तो उस पर हल्के फुल्के चुनचुनाहट होता है। तो आपको ध्यान से इस तरह से टूथपिक से लगाना है। अगर बहुत छोटा सा Massa है, गर्दन पे है, तो आप इस तरह से लीजिएगा और इसकी देखिए थोड़ा सा अमाउंट लेके इस तरह से आप धीरे धीरे करके उस मस्सों पे इसको हल्का हल्का सा स्क्रैच करके लगाते रहिए। धीरे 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 से जैसे मसाज करते हैं वैसे इसको दो से तीन बार इसे इसी तरह से डिप करा के उस पर मस्सों पे लगाइए। जब मस्से पूरी तरह से कवर हो जाए इस आपके जो लिक्विड आपने बनाया है क्रीम को, तो देखिए इस तरह से लगाएंगे तो ऐसे पूरा लग जाएगा मस्सों पे। और इसे इसी तरह लगा के इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए, यानी जितना टाइम लगे सूखने में उतने टाइम के लिए आप इसे छोड़ दीजिए। या फिर आप चाहें तो एक पेपर टेप ले लीजिए, उसको उसी से रैप कर दीजिए। अगर कहीं आप बाहर जा रहे हैं, काम पे जा रहे हैं, तो इसको लगा के रैप कर दीजिए और आधे से एक घंटे ऐसे पड़े रहने दीजिए। उसके बाद आप निकाल के हल्का सा पानी आप लेके उसको पोंछ सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा तेल वगैरह रहे आपके पास, अगर नारियल तेल है या फिर कैस्टर ऑयल है तो इसे ज़रूर अप्लाई करिए। उससे क्या होते हैं, दाग भी नहीं पड़ते हैं। और कुछ लोग होते हैं ना मस्से ख़त्म हो जाते हैं लेकिन उस पर दाग पड़ जाते हैं। अगर आप इसको हटाएंगे उसके बाद कोकोनट ऑयल बाद जब भी आप अप्लाई करेंगे और कोकोनट ऑयल लगाएंगे तो आप देखेंगे उस पर एक भी दाग नहीं दिखेगा आपको, दाग भी पूरी तरह से ख़त्म हो जाते हैं। तो इस तरह से आप इसको अप्लाई करिए दोस्तों। और हमने जो बताया है ना चेहरे के लिए, हमने प्याज और लहसुन से बहुत ही बढ़िया सा एक पेस्ट बता के आपको दिया है। वो कहीं के भी मस्से हों, कहीं इंटरनल मस्से हों या फिर फेस पे हो, पलकों पे हो, तो आप वहाँ पे भी उस क्रीम को लगाएंगे, वो मस्से पूरी तरह से सुखा के ख़त्म कर देता है। और बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप उसे ज़रूर चेक करिए। अगर आपको ऐसे जगहों पे मस्से हैं जहाँ पे लगाना सेंसिटिव एरिया पे आप चूना जो है उसको नहीं यूज़ करेंगे, मैं आपको इसलिए बार बार रिपीट कर रही हूँ।
कि चेहरे पे लगाने से क्या होता है, चेहरा बहुत ही सेंसिटिव होता है या आँखों आँखों की पलकें हैं वहाँ पे मस्से हैं तो वो भी बहुत सेंसिटिव होता है, तो वहाँ पे आप चूने को नहीं यूज़ करेंगे। और स्किन पे कहीं भी है तो आप वहाँ पे इसको अप्लाई करिए। इस तरह से आप इसको उपयोग करके देखेंगे दोस्तों, आपका जो मस्सों की प्रॉब्लम है वो पूरी तरह से ठीक हो जाती है। और हमने जैसे कहा कि मस्सों को कभी भी अपने आप से, उसके बहुत लोग होते हैं उसको नोच के काट के हटाना चाहते हैं, तो उसे बिल्कुल नहीं ऐसे करना चाहिए। ऐसे करने से जो उसका वायरस होता है और जगह पे स्किन पे फैलता है तो कई सारे मस्से होने लगते हैं। कभी कभी वो आपने देखा होगा एक मस्से हो जाते हैं, उससे बार बार और भी स्किन पे होते रहते हैं। ऐसा होता है कि जब हम खुजलाते हैं या उसको बहुत तेज़ी से हर्ट करते हैं तो उसमें से मस्से के जो वायरस होते हैं स्किन पे और फैलते हैं और मस्सों की समस्या बढ़ती जाती है। तो आप इस तरह से इसको अप्लाई करिए, इसके फ़ायदे को उठाइए। अगर इसे आपको फ़ायदा मिलता है तो इसे औरों के साथ भी ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो इस समस्या से परेशान हैं, उनकी भी आप मदद करेंगे। और दोस्तों अगर पाइल्स के मस्सों के लिए आपको रेमेडी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक करिए। पाइल्स के मस्सों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मैंने रेमेडी दी है, उसके कई सारे ऐसे फीडबैक हैं जो मस्सों को पूरी तरह से ख़त्म कर दिए हैं और कई सारे लोग उससे ठीक हुए हैं। तो आप उसको अगर आप पाइल्स की वजह से मस्सों को पे अप्लाई करना चाहते हैं तो उस, उसे आप ज़रूर चेक करिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, उसमें कई सारे और उपाय भी बताए गए हैं जिससे पाइल्स की समस्या भी जड़ से ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, लाइक करते हैं तो मोटिवेशन होता है जिससे हम आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस लाते हैं, इसलिए लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, ऑल ऑप्शन पर क्लिक करिए जिससे सारे वीडियोज़ के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। अब तक अपना खूब खूब ख्याल रखें। Thank you, bye bye, take care.